आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Sharma online study point में। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि ugc guidelines, रिवाइज्ड guidelines भी ऑलरेडी जारी हो चुकी है और सितंबर में आपके एग्ज़ाम्स होने हैं। दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सो दोस्तों, बिग अपडेट निकल के फ़िलहाल ये आ रही है। दोस्तों, बिल्कुल latest news आप देख सकते हैं यहाँ पे, जो वेबसाइट अपडेटेड हुई है 8 जुलाई 2020 सात बज के छियालीस मिनट पर। सो दोस्तों, एक बड़ा फैसला लिया गया है एचआरडी और ugc बैठक में। तो क्या लिया गया है उसको पढ़ लेते हैं। एचआरडी और ugc बैठक में फैसला, विश्वविद्यालय और कॉलेजों में नवंबर से नया सत्र, मतलब कि जो नया सेशन होगा, मतलब कि दोस्तों आपकी साल बर्बाद नहीं होगी। ये एचआरडी और ugc ने बैठक, बैठक में फैसला लिया है। तो पूरी खबर क्या है दोस्तों, पढ़ लेते हैं। यहाँ पे एचआरडी मिनिस्टर ने खुद जानकारी दी है दोस्तों। यहाँ पे इसके जो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो देख लेते हैं। एचआरडी और ugc बैठक में फैसला, मतलब फैसले में ये निर्णय लिया गया है कि डीयू के जो ओपन बुक एग्ज़ाम है वो 15 अगस्त के बाद में हो गए। जेईई मेन और नीट का रिजल्ट तक सभी यूनिवर्सिटी में दाखिला विंडो ओपन रहेगी। मतलब कि जब तक रिजल्ट ओपन नहीं होगा जेईई मेन नीट का, तब तक आप दाखिला मतलब यूनिवर्सिटी में जो विंडोज़ ओपन रहेगी रिजल्ट के लिए। विश्वविद्यालयों में नवंबर तक रिजल्ट जारी होने की संभावना है। मतलब कहने का मतलब ये है कि विश्वविद्यालय का जो एग्ज़ाम सितंबर में होने हैं, जो नई गाइडलाइंस के हिसाब से बताया गया था, उसका रिजल्ट अक्टूबर लास्ट या नवंबर के फर्स्ट वीक में आपका आ जाएगा। सो विस्तार से खबर को पढ़ लेते हैं दोस्तों, खबर किस प्रकार है। विश्वविद्यालय और कॉलेजों, विश्वविद्यालय और कॉलेजों में शैक्षणिक सत्र 2020-21 नवंबर से शुरू होगा। मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक की अध्यक्षता में मंगलवार शाम को मंत्रालय ugc समेत अन्य पदाधिकारियों के साथ बैठक हुई। इस बैठक में यह फैसला लिया गया है कि जेईई मेन और नीट 2020 परीक्षा का रिजल्ट जारी होने तक विश्वविद्यालय समेत देश के सभी विश्वविद्यालयों को अपनी एडमिशन विंडो ओपन रखनी होगी, ताकि कोई भी छात्र उच्च शिक्षा में दाखिले से वंचित ना हो। सो दोस्तों, बड़ा फैसला आपके लिए, सबसे बड़ी खबर यही है कि आपके लिए जो बड़ा फैसला अभी तक लिया गया है कि यहाँ पे जो एग्ज़ाम, जब तक यहाँ पे जो रिज़ल्ट फाइनलाइज नहीं हो जाएगा जेईई नेट का, नेट का, तो आपका जो एग्ज़ाम सॉरी एडमिशन की जो विंडोज़ है यूनिवर्सिटीज़ में खुली रहेगी। ugc कमीशन की बैठक के तहत संशोधित गाइडलाइन आने के कारण अब दिल्ली विश्वविद्यालय में ओपन बुक एग्ज़ाम 15 अगस्त के बाद हो गए। जैसे गाइडलाइन में, मतलब कि गाइडलाइन के अनुसार पहले जो ओपन बुक एग्ज़ाम पहले होने थे, अब उसकी डेट में भी चेंज हुई है। डीयू प्रशासन को 10 जुलाई से शुरू होने वाली परीक्षा एक महीना स्थगित करने को कहा गया है। मतलब कि डीयू ने जो बोला था कि 10 जुलाई से जो आपके एग्ज़ाम होने वाले हैं उसको भी स्थगित कर दिया गया है, उसको एक महीने पीछे हटा दिया गया है। सूत्रों के मुताबिक केंद्रीय मंत्री ने डीयू ओपन बुक एग्जाम मामले में छात्रों की दिक्कतों पर ugc और दिल्ली विश्वविद्यालय प्रशासन से विस्तार, विस्तार से रिपोर्ट ली। इसी के तहत केंद्रीय मंत्री ने यूजीसी और दिल्ली विश्वविद्यालय प्रशासन को निर्देश दिया गया है कि 15 अगस्त के बाद परीक्षा आयोजित की जाए। मतलब फिलहाल की जो बिग अपडेट यही है दोस्तों कि जो आपके एग्ज़ाम हैं वो 15 अगस्त के बाद ही हो गए। एक महीने में ओपन बुक एग्ज़ाम को लेकर अपनी तैयारी जांचें कि क्या संभव है। इसके अलावा छात्रों को भी परीक्षा की तैयारी का मौका मिल जाएगा। जिन छात्रों के पास इस ऑनलाइन परीक्षा देने के साधन नहीं है वे भी अपनी तैयारी कर ले। मतलब कि इसमें दोनों, जैसे यूजीसी में बताया गया था कि ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड से होगी। किसी किसी स्टूडेंट से जो वंचित रह जाएगा ऑनलाइन मोड से, उन्हें मौका दिया गया है कि ओपन बुक एग्जाम वो लिख सकते हैं। हालांकि 15 अगस्त के बाद जब डीयू प्रशासन ओपन बुक एग्जाम पर अपनी तैयारी के आधार पर शेड्यूल जारी करेगा, उससे पहले एक रिपोर्ट मंत्रालय को भी देनी होगी। मतलब कि जैसे ही वो रेडीनेस की रिपोर्ट भी मंत्रालय को सौंपनी होगी। इसमें बताना होगा कि छात्रों को इसमें किसी प्रकार की परेशानी तो नहीं होगी। अक्टूबर या नवंबर तक रिजल्ट। विश्वविद्यालय में 30 सितंबर तक final ईयर की परीक्षा आयोजित करने के आधार पर अक्टूबर या नवंबर तक रिजल्ट जारी हो जाएंगे। इस प्रकार विश्वविद्यालय और कॉलेजों में 2020 सत्र नवंबर तक ही शुरू हो जाएगा। तो फिलहाल के लिए इतना ही। इससे हमें पता लगा है कि जब तक जेईई मेन और नीट का रिजल्ट नहीं आएगा एडमिशन ओपन रहेंगे। और डीयू ने जो ओपन एग्ज़ाम जो 10 जुलाई को होने वाले थे ओपन बुक एग्ज़ाम, वो भी एक महीने पीछे हटा दिए हैं, मतलब कि 15 अगस्त के बाद ही हो गए। और विश्वविद्यालय में जो यूनिवर्सिटीज़ में एग्ज़ाम होंगे सितंबर तक, उसका अक्टूबर, अक्टूबर लास्ट और नवंबर के फर्स्ट वीक में रिजल्ट जारी किया जाएगा। सो दोस्तों, अभी सब यूनिवर्सिटीज़ जो है अपनी गाइडलाइंस जारी कर रहे हैं। जैसे कुछ और लेटेस्ट अपडेट आएगी मैं आपको साझा कर दूंगा। अगर दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि सभी स्टूडेंट्स को खबर पहुंच सके। और यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you, thank you very much दोस्तों।